हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahppuri और ये है आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. तो अगर आप जानना चाहते हैं कि October मंथ में आपकी Love Life में क्या हो रहा है, क्या आपके Partner की आपके लिए एनर्जीज रहेंगी, क्या आप महसूस करेंगे आप दोनों के बीच में October मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप October मंथ की एनर्जीज़ को बदल सकते हैं, October मंथ में अपनी Love Life को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं आप लोगों के लिए October 2024 की Love Tarot Reading. चलिए taurus, आप लोगों के लिए देखेंगे October 2024 में आपकी Love Life में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली October मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहला कार्ड है फोर ऑफ पेंटिकल्स। और ये कार्ड कहता है कि कुछ टाइम से October स्टार्टिंग में आपने किसी चीज़ को, किसी बात को बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सब taurus के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है इस Relationship को, अपने Partner को आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है। और टाइटली पकड़ने का मतलब ये नहीं कि लिटरली आपने उनका हाथ या फिर उनको टाइटली पकड़ा हुआ है। टाइटली पकड़ने का मतलब है आप बहुत अटैच्ड हो रहे हैं, थोड़े से ऑब्सेसिव, थोड़े से पॉजेसिव उनके लिए हो रहे हैं। आप कुछ चीज़ों को, कुछ कुछ बातों को या अपने Partner को किसी भी लेवल पे लेट गो नहीं कर पा रहे हैं। अब देखिए, मैं ये नहीं कह रही कि आप Relationship को लेट गो कर दें, Partner को लेट गो कर दें, बट येस, जब हम टू मच यू नो अपने Partner के ऊपर फोकस करते हैं या फिर बहुत ज़्यादा क्लिंगी हो जाते हैं, तो कहीं ना कहीं ना हम अपने Partner के लिए लेस अट्रैक्टिव बन जाते हैं और ये शुरुआत होती है हमारे Relationship के ख़राब होने की। अब मुझे नहीं पता कि कितने टाइम से आप ऐसा कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैं October मंथ की रीडिंग कर रही हूँ। पिछले मंथ की रीडिंग मुझे सीरियसली नहीं याद है क्या कार्ड्स थे, क्या था, क्योंकि दिन रात मैं यही करती हूँ and it's not possible for me to remember कि लास्ट मंथ में आप लोगों के लिए क्या कार्ड्स आए थे। फिलहाल हम October मंथ की बात करें तो यहाँ पे फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि आप बहुत टाइटली पकड़ कर बैठे हुए हैं। अगेन सबके लिए डिफर करेगा, कुछ के लिए जैसे मैंने अभी बताया कि Partner को लेकर बहुत ज़्यादा आप यू नो क्लिंगी हो रहे हैं या फिर बहुत अटैच्ड हो रहे हैं, ऑब्सेसिव हो रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है Partner की कोई बात या किसी चीज़ को आपने बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है, आप लेट गो नहीं कर पा रहे हैं। एंड देखिए, डीपर लेवल के लिए फॉल्स प्रॉमिसेस का कार्ड है, तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि या तो आपने Partner से कोई फॉल्स प्रॉमिस किया और इस चीज़ की रियलाइजेशन आपको हो रही है, आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं, Partner के सामने एडमिट नहीं कर रहे हैं, बट मन ही मन आपको पता है और कहीं ना कहीं ये चीज़ आपको बुरी भी लग रही है और आप चाह कर भी इस चीज़ को अपने मन से नहीं निकाल पा रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि आपके Partner ने आपसे फॉल्स प्रॉमिस किया, उन्होंने आपसे किसी भी लेवल पर झूठ बोला। आप देखिए, झूठ बोलना बहुत बड़ी एक चीज़ लगती है, कभी-कभी छोटी-मोटी चीज़ें होती हैं जब सामने वाला एक ट्रांसपेरेंसी नहीं रखता है या फिर झूठ बोलता है, तो उनके लिए छोटी बात होती है, आपके लिए भी छोटी बात होती है, लेकिन कहीं विश्वास टूट जाता है। अब मैं ये नहीं कह रही कि लिटरली आपका विश्वास टूट गया, यस, ऐसी सी एक सिचुएशन, ऐसा सा एक सिनेरियो कुछ टाइम से अक्टूबर मंथ में रह सकता है। यहाँ पर फॉल्स प्रॉमिस का कार्ड किसी ना किसी तरीके के झूठे वादे, झूठा you know एक प्रॉमिस की बात करता है, जो कि फिर से कहूँगी या तो आपकी तरफ से हुआ या Partner की तरफ से हुआ, और शायद इसीलिए या फिर अदरवाइज भी पेज ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है आप थोड़े से प्रैक्टिकल रियलिस्टिक हो रहे हैं चीज़ों को लेकर, आप इतने इमोशनल, इतने सेंटिमेंटल नहीं होते हुए दिख रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए एक्स का भी कार्ड है। अब देखिए यहाँ पे भी सबके लिए डिफर करेगा। कुछ taurus के लिए हो सकता है कि आप अपने एक्स के बारे में सोच रहे हैं, आप you know past किसी Relationship के बारे में सोच रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप अपने एक्स से किसी लेवल पे, बहुत किसी लेवल पे बना से मतलब बहुत छोटे मोटे लेवल पे कनेक्ट करना चाह रहे हैं, और हो सकता है आपने बहुत एक प्रैक्टिकल रियलिस्टिक रीज़न ढूंढा है या फिर आपको मिला है। होता है ना कभी-कभी हम अपनी इमोशंस, फीलिंग्स नहीं एक्सप्रेस कर रहे होते हैं, लेकिन काम के ज़रिए कि भाई हमको बहुत ज़रूरी काम था और वो आप ही कर सकते थे। I am only and only giving you example, मतलब इस तरीके से आप उनसे कनेक्ट करना चाह रहे हैं या फिर किसी लेवल पे कनेक्ट कर रहे हैं, या फिर मन में एक्स का ख्याल आ रहा है और सरफेस लेवल पे थोड़ा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होकर या तो एक्स की तरफ एक्शन इनिशिएटिव्स बहुत छोटे-छोटे ले रहे हैं या फिर जो अभी करंट Relationship है उसी में थोड़े से प्रैक्टिकल हो रहे हैं, मन ही मन में एक्स का ख्याल आ रहा है। अब देखिए जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। सेवन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है जो भी हो कहीं एंड अक्टूबर के लिए आपकी एक एस्केपिज्म वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, जहाँ पे चोरी छुपे आप कुछ चीज़ें कर रहे हैं या फिर Partner को अवॉइड कर रहे हैं, Partner को इग्नोर कर रहे हैं, Partner से किसी लेवल पे डिस्टेंस करना चाह रहे हैं और उनको बता कर नहीं, उनसे बात करके नहीं। जैसे होता है ना कभी-कभी हम अपने Partner को बोलते हैं कि भाई हम ट्रैवल कर रहे हैं तो इस टाइम पे अवेलेबल नहीं होंगे, तो बहुत क्लियरली हम बताते हैं उनको। ऐसे नहीं चोरी छुपे जैसे अवॉइड करना, इग्नोर करना, एस्केप करना, चीज़ों को अपफ्रंट होकर नहीं डील करना, इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और देखिए ये कार्ड कहीं चीटिंग की भी बात करता है। अब चीटिंग वर्ड सुन के ना सब लोग बिल्कुल डर जाते हैं, अरे भाई कौन सी चीटिंग हो रही है। ये है चीटिंग बहुत छोटे लेवल पे हो सकती है, लाइक you know अगर आपने अपने Partner को झूठ बोला या Partner ने झूठ बोला, this is also cheating, this is also not being fair. तो कहीं किसी भी लेवल पे, कुछ taurus के लिए बहुत ही मामूली, कुछ taurus के लिए थोड़ी ज़्यादा, कुछ taurus के लिए इक्का दुक्का taurus के लिए बड़ी लेवल पे भी एक चीटिंग रह सकती है। फिर से मैं कहूँगी चीटिंग डजेंट मीन कि कोई तीसरा आपके Relationship में आ रहा है, हो भी सकता है, बट you know कोई कंपलसरी नहीं है कि हाँ भाई रोमांटिक ट्रायंगल है या थर्ड पार्टी एनर्जीज हैं विद रिगार्ड्स टू रोमांस इसलिए चीटिंग हो रही है। जैसे मैंने अभी बताया ट्रांसपेरेंसी नहीं है या फिर जितना टाइम एनर्जी आपको उनको देना चाहिए या उनको आपको देना चाहिए नहीं दे रहे हैं, तो वो भी चीटिंग कहलाती है। तो किसी भी लेवल पे एक चीटिंग या तो आपकी तरफ से रह रही है या फिर आपको ऐसा लग रहा है कि Partner you know इतने ट्रांसपेरेंट नहीं हो रहे हैं Relationship में और उनकी तरफ से आप महसूस कर रहे हैं, ज़्यादा मुझे आपकी तरफ से रहती हुई दिख रही है। और डीपर लेवल के लिए पिकी का कार्ड कहता है कि आप बहुत ज़्यादा चूज़ी हो रहे हैं, आपको अगर एडजस्टमेंट करने पड़े तो आप एडजस्टमेंट नहीं करने के लिए राज़ी रहते हुए दिख रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं, आप अपने ही तरीके से अपने ही हिसाब से चीज़ों को करना चाह रहे हैं। जो चीज़ आपको ठीक नहीं लग रही, जो बात आपको ठीक नहीं लग रही, आप उसके लिए एग्री नहीं करते हुए दिख रहे हैं। फिर से मैं कहूँगी काफ़ी पिकी, काफ़ी चूज़ी होते हुए दिख रहे हैं, काफ़ी सेलेक्टिव चीज़ों को लेकर, बातों को लेकर होते हुए दिख रहे हैं। और अब देखते हैं Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो देखिए Partner के लिए मैं देखूं तो डेफिनेटली वो इस Relationship को नेक्स्ट लेवल पर लेकर जाना चाह रहे हैं, लेकिन नहीं लेकर जा रहे हैं। देखिए यहाँ पे टू ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड रिवर्स है, जो कि बहुत ही क्लियरली कहता है कि फ्यूचर प्लान करना चाह रहे हैं, क्योंकि रिवर्स है, नहीं प्लान कर रहे हैं। अगेन आगे बढ़ना चाह रहे हैं इस Relationship में, लेकिन नहीं बढ़ पा रहे हैं, नहीं बढ़ रहे हैं। रीज़न सब taurus के Partner के लिए डिफर करेंगे, लेकिन टू ऑफ वॉन्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है शायद उनको उतना कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है खुद पे, आप पे, इस Relationship पे, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस पे। और यहाँ पे द सन रिवर्स का कार्ड भी इसी चीज़ को कंफर्म करता है कि भाई आप उनके लिए उनकी सोर्स ऑफ हैप्पीनेस है, आपसे मिलके उन्हें बहुत अच्छा लगता है, बहुत एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट वो महसूस करते हैं, लेकिन कहीं you know clear हैं कि भाई यू आर द वन और वो आपके साथ चीज़ों को आगे बढ़ाना चाहते हैं, लेकिन ये कार्ड रिवर्स है तो क्लियर होते हुए भी क्लियर नहीं है। कहीं देखिए अगेन सन रिवर्स का कार्ड कहता है कि उतने कॉन्फिडेंट नहीं महसूस कर रहे हैं। रीज़न सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन यहाँ पे फेक का कार्ड कहता है उनको ना चीज़ें रियल नहीं लग रही हैं। अब देखिए आपके लिए भी हमने देखा false promises, seven of swords, तो कहीं किसी लेवल पे इस Relationship में अगेन मैं कहूँगी ट्रांसपेरेंसी नहीं है, एक रियल अपनी फीलिंग्स इमोशंस नहीं एक्सप्रेस कर रहे हैं, या फिर फेक अगेन देखिए अगर हम लिटरली हिंदी में इसको ट्रांसलेट करें तो नकली होने की बात करते हैं, तो कुछ नकली नकली आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक कर रहे हैं। अब देखिए कितनी बारी इस नकली नकली के पीछे पॉजिटिव इंटेंशन होती है, क्योंकि हमें लगता है सामने वाला हर्ट ना हो जाए, हमारे Partner को तकलीफ ना हो, हम अपनी इमोशंस अपनी तकलीफ उनसे छुपाते हैं। और कई बारी हम बहुत अच्छा अच्छा उनको बोल रहे होते हैं लेकिन हमारे मन में उतना अच्छा नहीं होता है। तो फिर से मैं कहूँगी फेक का हिंदी में लिटरल मीनिंग नकली होता है, और नकली नकली सी एनर्जीज किसी भी रीज़न की वजह से किसी की भी तरफ से रहती हुई दिख रही हैं। फिर से देखिए आपके लिए false promises and seven of swords के कार्ड्स हैं, तो कुछ तो दाल में काला है।
October मंथ में हो सकता है ज़्यादा रियलाइज़ कर रहे हैं, कुछ टाइम से चल रहा है, या फिर अक्टूबर मंथ में ही इसकी स्टार्टिंग हो रही है। और जैसे कि मैंने हमेशा बोला है कि टैरो गाइडेंस के लिए होता है, और अगर आप ये रीडिंग देख रहे हैं तो देखिए इन चीज़ों का ख्याल रख के आप अपने Relationship को बेहतर कर सकते हैं। और मैं यही कहूँगी कि इन कार्ड्स को देख के डरना नहीं है, घबराना नहीं है, परेशान नहीं होना है। नीचे कमेंट सेक्शन में नहीं लिखना है कि मैम रीडिंग नेगेटिव है, क्योंकि देखिए रीडिंग नेगेटिव नहीं है, एक सिचुएशन जो आ सकती है, हो सकती है, उसके बारे में कार्ड्स आपको बता रहे हैं और उससे गाइडेंस लेकर आपके पास चॉइस होती है, आप चीज़ों को बेहतर करें या फिर आप बोलें अच्छा जी अब तो ये तो होगा ही होगा, अब तो ये बहुत गलत हो गया, और परेशान होते रहें। अगेन you know choice आपकी है। मेरा मकसद यहाँ पर सिर्फ ये है कि आप इसको गाइडेंस की तरह लें और चीज़ों को बेहतर करें। तो देखिए अगेन एक जो है कि क्या चीज़ फेक है, क्या चीज़ नकली है, कौन से फॉल्स प्रोमिसेस हैं। अगर आपको लगता है कि भाई सामने वाले के अंदर कैपेबिलिटी ही नहीं है एक you know जैसे बोलते हैं ना ट्रू प्रॉमिस करने की या फिर जेन्युइन रहने की, तो छोड़ दे Relationship को। बहुत थोड़े दिन के लिए आपको तकलीफ होगी, उसके बाद यू विल बी बेटर। और ये देखिए किसी की भी एनर्जीज हो सकती हैं। और अगर आपको लगता है कि हाँ भाई कुछ गलती हो गई, उसका सुधार हो सकता है, तो उनको एक चांस दे दीजिए और इस चीज़ को अच्छे से कम्युनिकेट करें। मैं सिर्फ और सिर्फ आपको एग्जांपल्स दे रही हूँ कि कैसे आप चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। फिलहाल आपका Relationship है, आप बेहतर समझ पाएंगे। कार्ड्स के हिसाब से देखें तो यस, आपके Partner के मन में आपके लिए प्यार है। यहाँ पे Relationship एंड चेस के कार्ड्स कहते हैं कि वो आपके साथ Relationship चाहते हैं और कहीं इनडायरेक्टली हो सकता है कि आपको चेज भी कर रहे हों। सरफेस लेवल के लिए सेवन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि काफ़ी कंफ्यूज हैं, समझ नहीं आ रहा है, आपके बारे में सोच ज़्यादा रहे हैं, आपके ज़्यादा ख्वाब देख रहे हैं, इस Relationship के बारे में ज़्यादा सोच रहे हैं, लेकिन कॉन्क्रीट स्टेप्स नहीं ले रहे हैं चीज़ों को ठीक करने के लिए और बहुत सारी चीज़ें उनके माइंड में चल रही हैं, डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं वो। एंड फिर से मैं कहूँगी कि बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारी चॉइसेस के बारे में सोचते जा रहे हैं और सोच ज़्यादा रहे हैं, कर नहीं रहे हैं और इनडायरेक्ट तरीके से फिर से मैं कहूँगी आपको चेज़ कर सकते हैं। अब देखते हैं कि अक्टूबर मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए अक्टूबर मंथ में डीपर लेवल के लिए अगर डीपर लेवल के कार्ड्स अगर हम देखें तो यहाँ पे proper date, falling in love, true love के कार्ड्स हैं और ये तीनों ही कार्ड्स कहते हैं जो भी आपकी एनर्जीज हो taurus, जो भी आपके Partner की एनर्जीज हो, आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए बहुत प्यार है। ट्रू लव का कार्ड बहुत ही क्लियरली इस चीज़ को कंफर्म करता है कि सच्ची मोहब्बत आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए है। फॉलिंग इन लव का कार्ड भी देखिए सिमिलर सी बात करता है, प्रॉपर डेट का कार्ड कहता है आप दोनों ही मन ही मन एक दूसरे से मिलना चाहते हैं, एक दूसरे से कनेक्ट करना चाहते हैं, एक दूसरे के साथ प्रॉपर डेट पे जाना चाहते हैं, एक दूसरे के साथ बातें करना चाहते हैं।
लेकिन सरफेस लेवल के लिए अक्टूबर स्टार्टिंग के लिए यहाँ पे क्वीन ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि बहुत इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं, इतना ज़्यादा कि कहीं मूड स्विंग्स हो सकते हैं और you know emotionally weak आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक रहते हुए दिख रहे हैं और बहुत हो सकता है एक्सप्रेसिव भी हो रहे हैं लव को लेकर। मिड अक्टूबर के लिए यहाँ पर डेविल का कार्ड कहीं फिजिकल इंटीमेसी, फिजिकल लेवल पे कनेक्ट भी करने की बात करता है और यहाँ पर हमने प्रॉपर डेट का कार्ड देखा था, तो हो सकता है कि प्रॉपर डेट जो आप दोनों मन ही मन चाह रहे हैं वो कहीं मिड अक्टूबर में या अक्टूबर मंथ में भी हो रही है, लेकिन ये डेट तो होगी। अगेन फिजिकल इंटीमेसी हो सकती है, फिजिकल कनेक्ट हो सकता है, लेकिन साथ ही साथ एक प्रेशर, एक टेंशन भी हो रही है। और दूसरी बात फिर से मैं कहूँगी, डेविल का कार्ड बहुत ऑब्सेसिव एनर्जीज की बात करता है। इनफैक्ट डेविल जब भी, भी Relationship में आता है इसको पॉजिटिव कार्ड माना जाता है। लाइक हर दूसरी चीज़ के लिए डेविल नेगेटिव कार्ड है, लेकिन Relationship के लिए पॉजिटिव है क्योंकि वो ऑब्सेसिव तरीके के लव की बात करता है, जो कि शायद Relationship की भाषा में अच्छा माना जाता है लेकिन होता नहीं है अच्छा। तो अगर आपको लगे कि बहुत ज़्यादा Partner की आदत हो रही है, बहुत ज़्यादा Partner को लेकर ऑब्सेसिव हो रहे हैं, सिर्फ उन्हीं को ही बारे में सोचते जा रहे हैं, तो प्लीज़ you know अपने माइंड को थोड़ा सा डाइवर्ट करें, हल्के हल्के धीरे धीरे। देखिए मैं ये नहीं कह रही कि आप अपने Partner को लेट गो कर दें, नहीं, आप इस Relationship में रहें, Relationship में रहने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन Partner की आदत होना, Partner के ऊपर मेंटली इमोशनली डिपेंडेंट हो जाना, ये गलत है। तो दुनिया में कोई भी चीज़ गलत नहीं होती जब तक वो मॉडरेट तरीके से होती है, लेकिन जब वो हमारे ऊपर हावी होना शुरू कर देती है, हम उस चीज़ के गुलाम बन जाते हैं, हमें उस चीज़ की एडिक्शन हो जाती है, तब वो बुरी होती है। तो कहीं देखिए इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। और एंड अक्टूबर के लिए फाइव ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि छोटा मोटा इशू आप लोगों के बीच में हो सकता है और ये इशू की वजह से इक्का दुक्का taurus जिनके Relationship में पहले से ही प्रॉब्लम चल रही है, मैं देखिए बहुत ज़ोर देकर कह रही हूँ और इस चीज़ को अच्छे से समझें, अगर पहले से ही Relationship ख़राब चल रहा है, बहुत इश्यूज, बहुत मसले चल रहे हैं, तो ब्रेकअप हो सकता है एंड अक्टूबर में। और अगर आपका Relationship ठीक ठाक है, कुछ इशू नहीं है, कुछ मसला नहीं है, तो एंड अक्टूबर में आर्ग्यूमेंट हो सकती है, थोड़ा सा डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है, लड़ाई हो सकती है। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप दोनों का Relationship बहुत ही अच्छा है, आप दोनों बहुत अच्छी तरीके से कनेक्टेड हैं, क्योंकि यहाँ पे देखिए फाइव ऑफ सोर्ड्स के नीचे ट्रू लव का कार्ड है। इनफैक्ट आप दोनों को रियलाइजेशन हो रही है कि आप दोनों के ही मन में एक दूसरे के लिए सच्चा प्यार है, सच्ची मोहब्बत है, लेकिन सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं जहाँ पे उतना कनेक्ट नहीं कर पा रहे हैं, आपको लग रहा है चीज़ें अनफेयर हो रही हैं, ये you know आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं डिज़र्व करते थे, कहीं एक इनजस्टिस सा महसूस कर सकते हैं। देखिए मैंने तीन चार आपको सिनेरियोज बताए, तो कोई भी हो सकता है, इसके अलावा कोई और चीज़ भी हो सकती है। ब्रॉडर लेवल के लिए अगर मैं अक्टूबर मंथ की एनर्जीज देखूं तो बहुत एक लव केयर, प्यार मोहब्बत आप दोनों ही अक्टूबर स्टार्टिंग में महसूस कर रहे हैं, एक दूसरे से कनेक्ट करना चाहते हैं, मिलना चाहते हैं, किसी लेवल पे मिलते हुए भी दिख रहे हैं, लेकिन कहीं एक you know obsessive वाली एनर्जी ज़्यादा रह रही हैं और इसी की वजह से या फिर अदरवाइज़ भी दोनों के मन में एक दूसरे के लिए सच्ची मोहब्बत है, लेकिन सरफेस लेवल के लिए कुछ इश्यूज मसले रहते हुए दिख रहे हैं। तो ये था taurus आप लोगों के लिए अक्टूबर 2024 की Love Tarot Reading. और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो इस चैनल को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।